एक सब्सक्राइब में भी हैई कि लो ईजोलिशन फोटो को किसे हमाइब बना सकते हैं आई मीन घ्लिद काूर Barnes चुकिंधा यही זה लिए हब कम है csak सब्सक्राइब करना है जिसका नाम है रेमनी अप्लिकेशन प्लेश्टोर से डाउलोड गर सकते हो आपको टाइप करना है रेमनी यह पहले सर्च में आ पर आ जाएगा मैंने इसको इंस्टोल कर लिया है मैं अभी इसको यहां पर ओपन कर लेता हूँ मुझे कुछ इस तरीके से आपको इंटरफेस का देखने को मिलेगा है तो हमने जो इसके हम फ्ली कलर कर देना है क्लिक करने के बाद में यहांप प्रटो को इंपोर्ट कर लेना है जिसको आपको मताक लेटे होगा रैट करने उसको गया गिलीक़ कर देना है तो कहले जिससे आप क्लिक कर तक आपको पर चालू हो जाएगा तेम्स क्षोटा सा एड में यहां पर जाएगा देना है तो देख सकते हो कि left side में आपको before दिखेगा and right side after तो मैं आप फोटो को देख सकते हो यह हमारी है before की photo ठीक है मैं इस पहले कुछ इस तरीके से थी and इस application ने तो इस तरीके से बना दिये तो आप देख सकते हो कि just थोड़े से second में आपकी photo blur से इतनी clarity and detailing आपके automatic add हो चुकी है तो किस हमें कुछ नहीं करना just photo को import करना है अपने आप ही इस तरीके की मतला जो blur photo है आपको देख सकते हो कितनी clarity photo में आगे तो किस आइस पहले दिखनी रही थी अभी इतने प्रोपा तरीके से वह दिख रही है तो किस यह देखिए before and अभी कितने अच्छे तरीके से इसने clarity वगेरा and detailing वगर इसमें add कर दिये तो हमारी कुछ blur photo थी तो मतलब देखिए आप खुद देखिए घर आपकी कुछ blur photo थी आपने क्लिक करी बट आप चाहरे हो कि उसका use करना तो आप इस application की मदद से उसमें clarity add कर सकते हो उस photo को use कर सकते हो त अगर आप फूर मतलब पूरी photo देखना चाहती होते हो तो इस पर क्लिक करके पूरी photo यहां पर चेक कर सकते हो तो अभी photo सेव करने के लिए आपको simply download बटम पर क्लिक करना है और आपकी photo सेव हो जाएगी gallery में वह भी without dotamark तो आए गैलरी में देख लेते हैं तो यह हमारी photo अभी पहले वाली photo यहां पर चेक कर लेते हैं तो यह हमारी पहले वाली photo जो कि यहां पर blur type में है पूरी and इसी detail आप देख सकते हो ठीक है यह देखे 190 कुछ है अब भी जो आफर यह जो photo अभी आप गैस देखो कितनी बड़िया लग रही है इसमें add हो गया detailing आ गया उसकी size आप देख सकते हो 4.37 KB तो कितना increase कर दिया है कितना resolution इसका increase कर दिया है so guys यह देखिए so guys I hope आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगे अच्छी लगी होगे तो like जरूर कर देना so guys मिलते है next video में till then goodbye